हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं हूँ इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त आयान। आ गया हूँ फिर से एक नई वीडियो के साथ। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कुवैत की कुछ बड़ी अपडेट है। तो क्या है कुवैत का सारा अपडेट, आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप कुवैत में रहते हैं तो भी देखें और जो कुवैत में जाने वाले हैं उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट वीडियो है। ओके, चलिए बात करते हैं सबसे पहली खबर के बारे में। तो सबसे पहली खबर के अंदर ये है, the council of minister Kuwait ने फैसला लिया है कि ट्वेंटी अक्टूबर को होलीडे रहेगा कुवैत के अंदर, मतलब छुट्टी का दिन रहेगा। छुट्टी का दिन इसलिए रहेगा क्योंकि उस दिन प्रोफेट मोहम्मद का बर्थडे है, इसलिए पूरे कुवैत के अंदर ऑफिशियल छुट्टी रहेगा। जो छुट्टी का डेट है, जो हॉलीडे का डेट है, वो है 21 अक्टूबर। तो 21 अक्टूबर को जितने भी कंपनी है कुवैत के अंदर वो सारी बंद रहेगी। साथ ही साथ जो गवर्नमेंट ऑफिस है कुवैत के अंदर वो भी पूरी बंद रहेगी। ओके, चलिए बात करते हैं दूसरी खबर के बारे में। दूसरी खबर के अंदर ये है कि कुवैत एयरपोर्ट पे जितने भी ट्रेवलर आएंगे दुनिया भर से, अब उनको फीस भरना पड़ेगा कुवैत एयरपोर्ट पे आने का। मतलब पूरा मामला ये है कि कुवैत एयरपोर्ट पे अब जो भी आएगा, जो भी आपका टिकट कटेगा, टिकट के अंदर ही आपको कुवैत एयरपोर्ट का भी फी ऐड किया जाएगा। जो फीस होगा, जो फी होगा वो होगा आपको साढ़े तीन डॉलर से लेके चार डॉलर तक। ये जिस भी एयरलाइन से आप टिकट काटेंगे उसी टाइम में ये एडिशनल ऐड हो जाएगा उसके अंदर, आपके टिकट के अंदर। और ये साढ़े तीन डॉलर से लेके चार डॉलर तक आपका कुवैत एयरपोर्ट का चार्जेस आपके टिकट में कटेगा। साढ़े तीन डॉलर और चार डॉलर जो आपका एयरपोर्ट में कटेगा, मैं आपको बता दूं इसका इंडियन करेंसी में लगभग दो सौ पचास रुपया से लेके दो सौ नब्बे रुपया तक जाएगा। जैसे मान लो आप कुवैत के लिए तीस हजार का टिकट लेते हो, उसके बाद आपको दो सौ नब्बे रुपया और भी पे करने पड़ेंगे, तो टोटल तीस हजार दो सौ नब्बे रुपया आपका टिकट का प्राइस हो जाएगा। ओके, चलिए बात करते हैं तीसरी खबर के बारे में। तीसरी खबर के अंदर ये है कि आज से जो पाकिस्तान का फ्लाइट है पीआईए वो कुवैत के लिए जाएगा। और मैं आपको बता दूं पिछले छह महीना से पाकिस्तान एयरलाइन पीआईए को कुवैत ने बैन कर रखा था। तो छह महीना के बाद आज पहली बार होगा जो पाकिस्तान से पीआईए का फ्लाइट कुवैत के अंदर एंट्री करेगा। और एक बार और मैं आपको बता दूं कि जितना भी कुवैत एयरवे और अल जजीरा का जो फ्लाइट होगा उससे आपको सस्ता फ्लाइट का टिकट पीआईए का मिलेगा। जितने भी पाकिस्तानी भाई ये वीडियो देख रहे हैं, आप पीआईए का ही फ्लाइट का एयरलाइन का टिकट ले, आपको वो टिकट सस्ता पड़ेगा। ओके, चलिए बात करते हैं इंडियन एयरलाइन का। तो इंडियन एयरलाइन तो ऑलरेडी चालू है कुवैत में आने के लिए बहुत टाइम पहले से। जैसे इंडिगो, गो फर्स्ट, गो एयर और एयर इंडिया का जो फ्लाइट है, जो इंडियन एयरलाइन है, ये चारों एयरलाइन को कुवैत ने ऑलरेडी अप्रूवल दे दिया था कुवैत में एंट्री करने के लिए। तो जितने भी मैं इंडियन एयरलाइन का नाम आपको बताया है, इसका टिकट का क्या प्राइस होगा अगला वीडियो उसी के ऊपर है, तो वो वीडियो आप मिस मत करना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा देना कि जैसे ही वो वीडियो डालूं आपके पास नोटिफिकेशन जाए और आप जल्दी से वो वीडियो देख सके। और आप मुझे कमेंट करके ये बताइए कि आपको कौन से एयरपोर्ट से कुवैत के लिए फ्लाइट चाहिए। जिस कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक होगा उसी के बारे में, उसी एयरपोर्ट के बारे में बताया जाएगा कि कितना प्राइस आ रहा है उस एयरपोर्ट से कुवैत में एंट्री करने के लिए। तो जल्दी से नीचे कमेंट करें। ओके, चलिए बात करते हैं चौथी खबर के बारे में। कुवैत के अंदर जो फरमानिया जगह है, फरमानिया जगह के अंदर 26 मतलब 26 कार को जो रोड के किनारे लगे हुए थे उनको कुवैत म्युनिसिपालिटी के तरफ से जितने भी 26 कार लगे हुए थे जो रोड के किनारे, उन सारे कारों को वहां से हटा के रिमूव करके म्युनिसिपालिटी अपने कब्जे में ले लिया है। तो जितने भी फरमानिया के अंदर लोग रहते हैं या कुवैत के अंदर कहीं भी लोग रहते हैं, प्लीज अपना जो कार है वो रोड किनारे ना लगाएं, एक सही जगह और एक सेपरेट पार्किंग के अंदर लगाएं जहां से आपको कोई भी परेशानी, कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ओके, चलिए बात करते हैं पांचवी खबर के बारे में। क्या आपको पता है कि कुवैत के अंदर सबसे ज्यादा जो इलीगल लोग रहते हैं वो कहाँ रहते हैं? अगर पता है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। चलो मैं आपको बता देता हूँ कि वो लोग जो इलीगली कुवैत के अंदर रहते हैं उसकी जो जनसंख्या है कुवैत के अंदर जो एक जलेब जगह है वहां पे सबसे ज्यादा लोग ऐसे हैं जो इलीगली वहां पे रहते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि वहां पे ऐसा क्यों है कि इतना इलीगल लोग रहते हैं और उनको कोई भी दिक्कत क्यों नहीं होता, क्योंकि जलीब के अंदर सबसे ज्यादा विदाउट लाइसेंस वाले सुपरमार्केट भी हैं। साथ ही साथ जलीब के अंदर जो 15% ऐसे रेस्टोरेंट हैं जिनके पास लाइसेंस नहीं है लेकिन वहां पे वो रेस्टोरेंट चला रहे हैं, और 18% ऐसा अपार्टमेंट है जलीब के अंदर जो इलीगली बना हुआ है। मतलब मान लो कि अगर कुवैत गवर्नमेंट ने अलाउ किया है दो फ्लोर बनाने के लिए तो उन्होंने तीन या चार फ्लोर बना के रखा है, तो वो एक इलीगली के गिनती में आता है। ये तीन चार रीजन है कि जलीब के अंदर इतने सारे लोग इलीगली वहां पे रहते हैं, क्योंकि वहां पे जो और भी चीजें हैं वहां पे बहुत सारी चीजें ऐसी है जो इलीगल है। आने वाले टाइम में भी जलीब के अंदर छापा मारा जाएगा, तो जितने भी लोग हैं रहते हैं जलीब के अंदर, मैं सब लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज अभी भी टाइम है, आप अपना सारा डॉक्यूमेंट्स क्लियर कर ले और आप लीगली कुवैत के अंदर में रहे, चाहे आप कुवैत के अंदर कहीं भी रहना चाहते हो, बस आप सब लोग लीगली रहें। ओके, तो ये थी आज की पांच बड़ी अपडेट कुवैत के अंदर में। तो वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना, अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। अगर आप भी हमारे साथ कुवैत को लेकर अपडेट रहना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें। मैं मिलूंगा आपसे फिर इसी तरीके की नई अपडेट के साथ। मैं हूं अयान और आप देख रहे हैं kuwait job update. Thank you.